करता हूँ बहुत अच्छे हैं और अपना अपने परिवार का बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर क्या किया है दोस्तों, जाइए ना इसी वक्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ना, पैसा थोड़ी लगता है इस काम का। तो आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि आप montenegro का टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, और एक बार क्लेरिफाई कर दूं कि ना तो मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट हूँ, ना तो मैं कोई गवर्नमेंट बॉडी हूँ। तो अगर आप इस वीडियो से कुछ ले रहे हैं तो अपने रिस्क पर ले रहे हैं। सो चलिए दोस्तों देखते हैं वीडियो। तो दोस्तों montenegro की ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट मैंने खोली है। यहाँ पे देखिए वीज़ा एंड वीज़ा रिजिम दिया गया है। टाइप्स ऑफ वीज़ा में आप जाएंगे तो शॉर्ट स्टे टूरिज्म के लिए जनरली ये यूज होती है टाइप सी, ठीक है। मल्टीपल एंट्रीज की इशू हो सकती है, up to 90 days in six month period आप रह सकते हैं इसमें। जो वीज़ा इशुएंस का प्रोसेस है तो आपको अपना एप्लीकेशन सबमिट करना है, जिसमें कि आपका वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म होगा, ट्रैवल डॉक्यूमेंट होगा जो passport, one pass colour photo होगा, proof of purpose of stay, आपको एकोमोडेशन का प्रूफ, आपका फंड्स का प्रूफ, ट्रैवल और रिटर्न टिकट ये करें, हेल्थ इंश्योरेंस, कंसुलर फी पे करनी होगी और एनी अदर डॉक्यूमेंट जो आपका केस बाय केस बेसिस होगा। इससे आप वहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी हम लोग ये देखेंगे कि आप अपने लोकेशन के हिसाब से कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो मान लीजिए आप यहाँ पे देखिए कंट्रीज की लिस्ट है, ये उनका ऑफिशियल साइट पे। मान लीजिए आप इंडिया से हो तो आप इंडिया वाले लिंक पे क्लिक करेंगे। तो इन्होंने लिखा है कि इंडियन सिटीजन्स को चाहिए वीज़ा। तो बात यह है कि montenegro का एम्बेसी इंडिया में है नहीं, तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हो? या तो आप उसके जो जो नियरेस्ट एम्बेसी है चाइना में, अगर वहां अगर आप रीच कर पाए तो वहां कर पाओगे, नहीं तो आप सर्बिया की एम्बेसी जो न्यू दिल्ली में है वहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो इसका वीजा एप्लीकेशन फॉर्म देखें तो बहुत सिंपल है, और इसमें आप देखिए फोटो देनी है, आ, ये तो ऑफिशियल यूज के लिए इसको छोड़ दीजिए, इश्योरेंस के लिए ये करोगे। सरनेम, गिवन नेम, पेरेंट्स का इंफॉर्मेशन है, डेट ऑफ बर्थ है, प्लेस ऑफ बर्थ है, करंट नेशनैलिटी है, आपकी जेंडर पूछी गई है, इंग्लिश में भी है बट थोड़ा केयरफुली आपको फिलअप करना है। आपका स्टेटस, पासपोर्ट का इंफॉर्मेशन, आईडी नंबर, वो सब देना है आपको। आपके बारे में करंट ऑक्यूपेशन, मेन डेस्टिनेशन, ये सब आपको इन्फॉर्मेशन देना है। आ, कोई आपके पास और वीज़ा है कि नहीं, किस टाइप का वीज़ा आप अप्लाई कर रहे हैं, ये सब आपको देना है यहाँ पर।
डेट ऑफ अराइवल, डिपार्चर, ये सब देना है, आपकी फैमिली के इंफॉर्मेशन देनी है और लास्ट में एक्सेप्ट करके कॉन्टैक्ट डिटेल्स देके साइन करना है। तो ये तो सिंपल है। अब इन्होंने कह दिया कि भाई आपको सर्बिया के एम्बेसी से अप्लाई करना है इंडिया में। डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट हमने आ, देख ली है यहाँ पर ऑलरेडी, ठीक है। फोटोग्राफ, ये सब स्पेसिफिकेशंस, ये सब देख लिए। अच्छा, तो अब यहाँ के अप्लाई कैसे करोगे? तो आप कंसुलर सर, ये आपके सामने मैंने सर्बिया की साइट खोली है एम्बेसी की। कंसुलर सर्विसेज में जाओगे तो यहाँ पे देखो कंसुलर फीस में यहाँ पर आप जाइए, यहाँ पे देखिए मोंटेनेग्रो का भी इंफॉर्मेशन दिया है। बी सी डी के लिए आपको 120 यूरोस या 10,600 और 200 जब वीज़ा ग्रांट हो जाएगा। कैसे पे करना है वो भी यहाँ पर दिया गया है। तो आप ये डॉक्यूमेंट्स, ये फॉर्म फिलअप करके इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इन्होंने बाकी इंफॉर्मेशन भी दे दिया है आपको। आ, जैसे आप देख लो यहाँ पर, आ, चाहिए तो उनकी फॉर्म हो गई। कॉन्टैक्ट डिटेल्स तो यहीं पर आपको दिए गए, आप इनसे कांटेक्ट करके अपॉइंटमेंट ले सकते हो और फिर वहाँ पर आप जाके आ, अपना डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हो। तो यही बात है दोस्तों, इस तरह से आप ये काम कर सकते हो आसानी से। आ- आसानी बोले तो आपको आ, आप मतलब आ, आप अपनी अप्लाई कर सकते हो। हाँ, ये देखिए इनका वर्किंग आवर्स भी यहाँ पर दिया गया है, इससे आप क्वेरी करके आप आगे बढ़ सकते हैं। तो वीडियो देखने के धन्यवाद दोस्तों, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.